तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Gurukul E-School पर, जहां पर हम एक बिल्कुल ही लेटेस्ट वीडियो लेके आए हैं। ये वीडियो जो है हमारा जॉब नोटिफिकेशन से संबंधित है। जो भी हमारे बच्चे आईटीआई से जो बच्चे हमारे चैनल पर जुड़े हुए हैं या जो अभी नए नए हैं, उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो मैं इसमें आपको सारी डिटेल बताऊंगा कि इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कैसे भरना है आपको, क्या फीस है इसकी, ये सारी चीज़ें मैं इसमें बताऊंगा। साथ ही साथ मैं ये भी बताऊंगा कि जो आपके जो इस वीडियो के जो नीचे जो एरो का बटन है उसको आप जैसे ही दबाओगे उसमें आपको इसका Application_Link भी मिल जाएगा। तो इसमें जो है पहले जो है इसमें पहले प्रोसेस समझ लेते हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं, कितनी वैकेंसीज हैं, किस-किस ट्रेड के लिए, वो सारी चीज़ें इसमें देख लेते हैं। लेकिन इस वीडियो को जो है स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से कहना, कहना चाहूँगा कि ये जो लाल कलर का subscribe का जो बटन बन के आ रहा है ना आपके वीडियो के दाएं हाथ पे, उसको ज़रूर से दबाएं। जो बच्चे हमारे चैनल से पहले से जुड़े हुए हैं उनको ये लाल कलर का बटन दबाने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो बच्चे अभी-अभी नए आए हैं वो ये ज़रूर से दबा दें, क्योंकि आपके आईटीआई से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन होता है, जो भी आपका जो है सब्जेक्ट वाइज मटेरियल होता है, या आपके जो टेस्ट पेपर होता है, या कॉम्पिटिटिव में हम बात कर लें कोई भी जो इन्फॉर्मेशन होती है, या आईटीआई कॉलेज या आईटीआई से संबंधित कोई भी जो जो महत्वपूर्ण जानकारी होती है, उस पर हमें हम जो है आपके पास तुरंत वीडियो लेके आते हैं, सटीक वीडियो लेके आते हैं। सभी चैनलों से सबसे पहले हमारे चैनल पर ही आपको वीडियो मिलती है। तो इसलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है ये लाल कलर का जो subscribe का बटन है दाएं हाथ पे, आप इसको ज़रूर से दबा दें। साथ ही साथ इस लाल कलर को ब-, दबाने के साथ ही जो बच्चे subscribe नहीं हैं जो या जो बच्चे subscribe हैं, दोनों ही लोग जो बाएं हाथ पे जो लाइक का बटन है उसे ज़रूर से दबा दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो है अन्य मित्रों तक शेयर करें ताकि उन तक भी ये नोटिफिकेशन पहुंच पाए। तो चलिए देरी ना करते हुए इस नोटिफिकेशन को स्टार्ट करते हैं। तो ये जो नोटिफिकेशन आज हमारे पास आया है वो आया है Hindustan Copper Limited की तरफ से। इसमें जो है engagement of trade apprentices, trade apprentices की जो है उसमें जो भर्ती है उसके लिए ये आया है application. Khetri copper complex Hindustan Copper Limited, यानी कि खेतरी कॉपर कॉम्प्लेक्स में आपका ये आया है, जो कि आपका ये झुंझुनू राजस्थान इंडिया में आपका जो है ये है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है वो आपकी 22 नवंबर से स्टार्ट हुई है। इसमें 21 नवंबर को ये एडवर्टीजमेंट इन्होंने निकाला था, 22 नवंबर से ये जो है स्टार्ट हो गई थी एप्लीकेशन। इसमें जो ट्रेड है वो मेट ब्लास्टर, मेट माइंस और ब्लास्टर माइंस, इनकी जो ट्रेनिंग ड्यूरेशन जो रहेगी वो रहेगी 3 साल, ब्लास्टर की रहेगी 2 साल। इसमें जो है नंबर ऑफ सीट्स आप देख लें तो मेट के लिए, मेट माइंस के लिए जो है वो 60 है, ब्लास्टर के लिए 100 है। इसमें जो एकेडमिक क्वालिफिकेशन जो चाहिए रहेगी वो ये रहेगी पास, मतलब 10th पास रहना चाहिए या फिर मैट्रिक एग्जाम जो है 10+2 सिस्टम के एजुकेशन या उसके इक्विवेलेंट एग्जाम होना चाहिए। तो 160 इसकी है। हम बात कर लेते हैं डीजल मैकेनिक की, जिसमें कि 10th exam तो हो ही हो, साथ में साथ आईटीआई भी आपका जो है पास हो कैंडिडेट, कंसर्न ट्रेड कोई भी इंस्टीट्यूट, रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट, एनसीवीटी या एससीवीटी से।
तो डीजल मैकेनिक का जो है वो ट्रेनिंग ड्यूरेशन दो साल रहेगा और इसमें टोटल दस पोस्टें आई हैं। ऐसे ही fitter, turner, welder, electrician, electronics mechanic, draughtsman, civil, mechanical, COPA, surveyor, refrigeration and air conditioner, इन सब का जो ड्यूरेशन है वो एक साल रहेगा। और ये सारी जो है इनकी जो है जो पोस्ट है, जो पोस्ट निकली हुई टोटल जो पोस्ट है वो मैं आपको बता दूं तो 290 पोस्ट के लिए जो है अप्रेंटिस की भर्ती निकली है और झुंझुनू राजस्थान को ज़्यादा दूर भी नहीं है, तो राजस्थान में आप कर भी सकते हैं। अब इसमें जो है नेक्स्ट प्रिस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ध्यान से पढ़ लेते हैं कि कैंडिडेट जो है उसकी जो क्वालिफिकेशन है जो टेबल में लिखी है वो क्वालिफिकेशन जो है कंप्लीट होनी चाहिए कट ऑफ डेट तक, यानी कि जब तक इनकी जो लास्ट डेट है भरने की तब तक आपकी जो क्वालिफिकेशन जो है वो कंप्लीट होनी चाहिए। Candidate must be ITI pass from respective trade for applying against the post और वो आईटीआई जो है वो एनसीबीटी एससीवीटी से रिकॉग्नाइज्ड हो, यही सब लिखा हुआ है। कैंडिडेट्स जो 2019 या फिर 2019 से पहले जो है पास हुए हैं उनको एक एफिडेविट प्रोड्यूस करना होगा। अप्लाई वो भी कर सकते हैं, लेकिन उन्हें एक एफिडेविट जो है प्रोड्यूस करना होगा कि उन्होंने इस बीच कोई भी अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग नहीं की है या फिर कहीं भी एम्प्लॉयमेंट नहीं लिया है। तो ये एफिडेविट वो जो है नॉन जुडिशियल स्टैम्प पेपर पे जो है मजिस्ट्रेट या नोटरी पब्लिक से आपको जो है अटेस्ट करा के प्रोड्यूस करना होगा। अब इसमें देखिए लिखा है candidates possessing higher professional qualification such as diploma, BE और equivalent shall not be considered, यानी कि उनके लिए ये नहीं है। Additionally candidates having higher academic qualification like BA, BSc, BCom etcetera will not be given any additional weightage. तो इसमें तो ये सब चीज़ें अब लिखी नहीं तो ये कंसिडर भी नहीं होंगे। आपकी जो एज है वो कैंडिडेट की एज जो होनी चाहिए वो मिनिमम 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम 30 साल होनी चाहिए कट ऑफ डेट का। और इसमें जो एज रिलैक्सेशन है वो आपका पाँच साल जो है एज रिलैक्सेशन इसमें एडमिसिबल है उसके एस सी एस टी के लिए और तीन साल जो है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। पीरियड ऑफ अप्रेंटिस ट्रेनिंग उसमें जो है उनने दे रखी है। स्टाइपेंड आपको जितना आपको जो है इसमें एडमिसिबल रूल्स के अंडर जो आते हैं स्टाइपेंड वो आपको मिलेगा। सिलेक्शन मेथोडोलॉजी अगर हम देखें तो इसमें इनने जो लिख रखा है कि किस बेसिस पे सिलेक्शन करेंगे आपका, तो the candidates will be selected on the basis of merit base, यानी कि आपका जो आईटीआई या फिर टेंथ में आपने जो मार्क्स हैं आपके, उसमें आपके जो है उसके आधार पे आपकी एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी आईटीआई और टेंथ के बेसिस पे, और उस हिसाब से आपको बुलाया जाएगा। वेटेज क्या है, थर्टी परसेंट मार्क्स जो है वो आपके रेलिवेंट ट्रेड में जो है उसको वेटेज दिया जाएगा आईटीआई में, और सेवेंटी परसेंट मार्क्स जो है वो आपके टेंथ बोर्ड के बेसिस पे आपको वेटेज इसमें दिया जाएगा। अगर जहाँ पे आईटीआई नहीं रिक्वायर्ड है जैसे बेट और ब्लास्टोमाइस में, तो हंड्रेड परसेंट वेटेज केवल टेंथ मार्क्स का ही होगा।
इसके बाद आपका जो है फिजिकल जो है फिजिकली फिट होना चाहिए। कैसे आप अप्लाई करेंगे उसका जो लिंक है वो मैंने आपके इस वीडियो के जो दाएं हाथ में जो एरो का बटन है, जैसे ही आप खोलेंगे उसमें एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा और उसमें आपको जाके अप्लाई करना रहेगा। तो पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन पूरा करना होगा। स्टेप टू में आपको ऑनलाइन सबमिशन जो है करना होगा एप्लीकेशन का, नहीं तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं माना जाएगा और आपका जो है एप्लीकेशन इनकम्प्लीट मानी जाएगी। Registration on the our portal is mandatory for all candidates. Her candidate के लिए रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है। इसके बाद स्टेप टू में आप सबमिशन करोगे। इसके बाद फीस की इसमें जो है जनरल इंस्ट्रक्शन, इसमें तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ लेना, मैंने ये नोटिफिकेशन में नीचे अटैच कर रखा है। और इसके बाद हम देखें तो डेट्स की पहले बात कर लेते हैं। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो ओपनिंग डेट थी वो थी बाईस नवंबर। Cut off date for age and qualification जो इन्होंने लिख रखी वो एक नवंबर से जो है एक नवंबर तक आपकी जो है एज उतनी होनी चाहिए और क्वालिफिकेशन जो है हर रिस्पेक्ट में आपकी पूरी होनी चाहिए एक नवंबर 2022 से पहले की। उसकी जो इसकी जो क्लोजिंग डेट है आपकी वो है बारह दिसंबर 2022 और जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की जो लिस्ट है वो इकतीस दिसंबर 2022 को जो है शो कर दी जाएगी और हमारे चैनल के माध्यम से आपको जो है वो लिस्ट प्रोवाइड करा दी जाएगी। इसमें हम फ़ीस का भी देख लेते हैं कि फ़ीस कितनी लगेगी हमारी। तो इसमें देखें तो ये आपकी फ़ीस का जैसे इनने नहीं दे रखा है तो ये आपकी जो है फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है। इसमें आपसे एक भी पैसा नहीं लिया जाएगा, आपको सिर्फ अपना एप्लीकेशन करना है और इस एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। तो इसमें जो है आपका मेरिट बेसिस सिलेक्शन है और साथ ही साथ आपको इस ट्रेनिंग के दौरान आप एक साल की ट्रेनिंग में हैं तो एक साल की ट्रेनिंग के दौरान आपको पूरा स्टाइपेंड मिलेगा। दो साल है तो दो साल के दौरान आपको पूरा स्टाइपेंड इसमें दिया जाएगा। और ये आपकी कहाँ पे है? ये आपकी झुंझुनू राजस्थान में जो है खेतरी नगर में, खेतरी कॉपर कॉम्प्लेक्स जो हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड का जो ऑफिस है वहाँ पे आपका जो है पोस्टिंग होगी अप्रेंटिसशिप अप्रेंटिस के पोस्ट पर। तो मुझे लगता है कि मैंने सभी इन्फॉर्मेशन दे दी है। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत होती है तो इस वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें जाके आप उसमें अपनी जो समस्या है वो लिख दीजिए, हम आपके हर समस्या का जवाब ज़रूर से देंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, लेकिन उससे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि वीडियो के दाएं हाथ पे जो लाल कलर का subscribe का बटन है आप उसे दबाना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो के बाएं हाथ पे जो लाइक का बटन है उसे भी दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, अगले नोटिफिकेशन के साथ अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।